Hello students, welcome back to our YouTube channel Sarvesh study. बच्चों, मैं आप सभी के लिए आज एक नई वीडियो लेकर आया हूं जो कि क्लास टेंथ Science के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो है। जो भी बच्चे पहले से हमारी वीडियोस को देख रहे होंगे उनको पता होगा कि मैं यहाँ पे MCQs क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ, क्लास टेंथ Science के MCQs क्वेश्चंस सॉल्व करा रहा हूँ और ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए और जो भी बच्चे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन हमारे बच्चों के पास सबसे पहले पहुंच जाए। और बच्चों, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसके पहले भी जो हमने MCQs क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं उन सारी वीडियोस का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से आप जाके देख सकते हो। तो बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस पे। यहाँ पे 34 मींस फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है, कह रहा है कि 10 ml of a solution of NaOH is formed to be completely neutralized by 8 ml of a given solution of HCl. If we take 20 ml of the same solution of NaOH, the amount of HCl solution, the same solution as before required to neutralize it will be. Students, question बहुत ही बड़ा दिया हुआ है, मींस दो किलो का क्वेश्चन है और यहाँ पे मैं इसका मतलब आप सभी को समझाता हूं कि क्या कहना चाहता है क्वेश्चन। कह रहा है कि यदि हम सोडियम हाइड्रोक्साइड मींस NaOH का 10 ml सॉल्यूशन लें और उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हमको 8 ml हाइड्रोक्लोरिक एसिड की जरूरत पड़ती है। ठीक है बच्चों, आप सभी को पता होगा NaOH that is a strong base and HCl that is a strong acid. तो एसिड और बेस आपस में जब रिएक्शन करते हैं तो न्यूट्रलाइजेशन होता है। ठीक है, तो इसी वजह से ऐसा बोल रहा है। तो कह रहा है कि अगर 10 ml सोडियम हाइड्रोक्साइड को न्यूट्रलाइज करने के लिए 8 ml HCl की जरूरत पड़ती है, तो अगर उसी सेम सॉल्यूशन मींस उसी NaOH के सॉल्यूशन को 20 ml कर दिया जाए उसकी क्वांटिटी, तो 20 ml NaOH सॉल्यूशन को न्यूट्रलाइज करने के लिए कितना अमाउंट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का हमको चाहिए बच्चों। तो बहुत ही आसान सॉल्यूशन है इसका। कह रहा है कि 10 ml, 10 ml NaOH को न्यूट्रलाइज करने के लिए 8 ml HCl चाहिए हमको। तो यहां से हम निकाल लेते हैं 1 ml NaOH को न्यूट्रलाइज करने के लिए कितना HCl चाहिए? एट बाई टेन चाहिए। और हमको कितना फाइनली निकालना है, कितने ml के लिए? ट्वेंटी ml के लिए निकालना है। तो हम क्या कर देंगे, eight by ten into twenty कर देंगे और ये कितना हो जाएगा, टू, और ये टू एट जा सिक्सटीन एम एल आ जाएगा। मीन्स बच्चों यदि हमको twenty M L, twenty M L N A O H को न्यूट्रलाइज करना है तो सिक्सटीन एम एल एच सी एल की जरूरत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, तो करेक्ट आंसर हमारा कौन सा है, option D sixteen M L. Next question देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, 35 नंबर का question, which of the following types of medicine is used for treating indigestion caused by over eating. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है बच्चों की जो नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं मेडिसिन्स के, उसमें हम किस टाइप की मेडिसिन का यूज करते हैं जब इनडाइजेशन हो जाता है, किसकी वजह से, ओवर ईटिंग की वजह से। ज्यादा खा लोगे तो क्या हो जाएगा, ओवर ईटिंग हो जाएगा। ठीक है, तो हम किसका यूज करते हैं उस इनडाइजेशन को खत्म करने के लिए, उससे ट्रीट करने के लिए। ठीक है, तो बच्चों आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो हम बता रहे हैं कि इनडाइजेशन का केस क्यों जनरेट होता है। जब हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं बच्चों, तो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है वो क्या करता है कि हमारे स्टमक में जब उसकी क्वांटिटी ज्यादा हो जाती है, ठीक है, तो वो क्या होता है, हमको इनडाइजेशन फील कराता है। ठीक है, जिसको बोलते हैं एसिडिटी हो जाती है। तो एसिड जब, कौन सा एसिड फ्लो होता है हमारे स्टमक में, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और वो एसिड जब ज्यादा हो जाएगा तो क्या होता है, इनडाइजेशन फील होता है या फिर एसिडिटी हो जाती है। और ओवर ईटिंग की वजह से वो जो पूरा, अ, फूड सप्लीमेंट रहता है वो डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है इनडाइजेशन की। तो बच्चों जब एसिड ज्यादा हो रहा है तो एसिड को अगर खत्म करना है तो हम किसका यूज करते हैं बच्चों, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए बेस का यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम किसका यूज करते हैं बच्चों, एंटासिड का यूज करते हैं फॉर न्यूट्रलाइज दैट एसिड। ठीक है, तो एंटासिड यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों 36 नंबर का, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कह रहा है कि a solution reacts with marble chips to produce a gas which turns lime water milky, the solution contains.
बच्चों क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि उस सॉल्यूशन का नाम बताओ जो चारों ऑप्शन दिया ना, इसमें से कोई एक सॉल्यूशन ऐसा सॉल्यूशन है जो कि मार्बल चिप्स के साथ जब रिएक्शन करता है तो वो एक इस टाइप की गैस प्रोड्यूस करता है कि अगर हम उस गैस को लाइम वाटर के साथ रिएक्ट करा दें तो वो लाइम वाटर क्या करता है, मिल्की कलर में हो जाता है, ठीक है। उसका जो कलर होता है वो मिल्की हो जाता है। तो उस सॉल्यूशन का नाम बताना है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर होगा that is H two S O four होगा, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। और बच्चों अब इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन के बारे में थोड़ा सा डिटेल्ड हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, तो आप ध्यान से सुनिएगा कि बच्चों जो मार्बल चिप्स होता है, क्या marble, marble chips, chips sorry, तो मार्बल चिप्स क्या करता है, इसके अंदर बच्चों ना कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट ये मार्बल चिप्स कंटेन करता है। और जब इसका रिएक्शन हम किससे कराते हैं, H2SO4 से कराते हैं, that is a strong acid, तो क्या क्या प्रोड्यूस होता है बच्चों, सबसे मेन जो प्रोड्यूस होता है वो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है। और उसके साथ क्या क्या बनता है, CaSO4 plus CO2, और इसी के साथ हमारा जल भी बन जाता है, पानी H2O, ठीक है। तो यहाँ पे जो जिस गैस की बात कर रहा है कि वो गैस जिसको हम जब लाइम वाटर से रिएक्शन करा देते हैं तो वो लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, that is CO2 carbon dioxide gas. और बच्चों जब लाइम वाटर का रिएक्शन हम किससे करा देते हैं, मींस कार्बन डाइऑक्साइड से करा देते हैं, किसका, लाइम वाटर का। लाइम वाटर का केमिकल फॉर्मूला कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है बच्चों। और इसी को हम और क्या बोलते हैं, स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। जब इन दोनों का रिएक्शन करा देते हैं ना, तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है ना बच्चों, ये क्या कर देती है, इस लाइम वाटर को किस तरीके से चेंज करती है, मिल्की बना देती है बच्चों, मिल्की बना देती है, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली ये एक्सप्लेनेशन हो गया और हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा 36 नंबर का, option C that is correct answer H two S O four, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका स्क्रीन पे 37 नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें कह रहा है कि one of the following is not an organic acid this is. हमसे कह रहा है कि नीचे जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें से कौन सा ऑर्गेनिक एसिड नहीं है। तो सबसे पहले बच्चों आप ये समझो कि ऑर्गेनिक एसिड, ऑर्गेनिक एसिड होता क्या है, ठीक है। ऑर्गेनिक एसिड बच्चों ये नेचुरल तरीके से हमको मिलता है, मींस ये मैक्सिममली प्लांट्स और एनिमल्स में पाया जाता है, इस वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, नेचुरली ऑकर होता है ये, ठीक है बच्चों। और ऑर्गेनिक एसिड का अगर हम एग्जाम्पल दें तो हमारे पास बहुत ढेर सारे एग्जाम्पल हैं। हो गया हमारा कौन सा, एसिटिक एसिड, ठीक है। और इसके अलावा हमारा कौन सा हो गया, साइट्रिक एसिड। और भी आपको जानना है तो लैक्टिक एसिड, ठीक है। इसके अलावा और जानना है तो हमारा ऑक्सैलिक एसिड। ये सारे के सारे बच्चों और भी हैं, क्या है हमारे ऑर्गेनिक एसिड है, ये नेचुरल तरीके से पाए जाते हैं बच्चों। और एक थोड़ा सा हम यहाँ पे डिटेल्ड बहुत ही बढ़िया एक आपको इंफॉर्मेशन कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करना चाहता हूं, तो आप ध्यान से देखिएगा। और मैं तो आप सभी को एडवाइस करूंगा कि नोट भी कर लीजिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि बच्चों जो एसिटिक एसिड होता है वो किसमें पाया जाता है, विनेगर में पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो हमारा साइट्रिक एसिड होता है, साइट्रिक एसिड वो किसमें पाया जाता है, वो तो या तो ऑरेंज में पाया जाएगा या फिर लेमन में भी पाया जाता है। इसके अलावा लैक्टिक एसिड किसमें पाया जाता है बच्चों, लैक्टिक एसिड हमारा कर्ड में पाया जाता है। और इसको लर्न करने के लिए सबसे सिंपल तरीका कि लैक्टिक एसिड कहां से आया है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया से आया है। कि जब भी, अ, मिल्क से कर्ड कन्वर्ट होता है, मिल्क से कर्ड बनता है, तो वहां पे लैक्टोबैसिलस एक बैक्टीरिया की जरूरत पड़ती है, इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, लैक्टिक एसिड बोलते हैं। तो आप इसको थोड़ा सा ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर हम और एसिड्स की बात करें, जैसे कि हमारे पास है फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड ये कहां पे पाया जाता है, ये आंट जो चींटियां होती है ना बच्चों, उनकी स्टिंग में पाया जाता है, ठीक है। तो आप सभी ये नोट कर लो। और इसके अलावा जो ऑक्सैलिक एसिड होता है बच्चों, वो भी हमारा ऑर्गेनिक एसिड है। कौन सा, ऑक्सैलिक एसिड, ये किस में पाया जाता है, टोमेटोज में पाया जाता है। इसके अलावा बच्चों जो हमारा टार्टेरिक एसिड होता है, वो कहाँ पाया जाता है? वो आपका ग्रेप्स में पाया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी, आई होप कि आप इसको नोट कर लिए होंगे। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर था वो क्या था बच्चों, एक बार हम फिर से देख लेते हैं कि एथेनोइक एसिड, ये भी हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो दिया है ये भी हमारा क्या है, ऑर्गेनिक एसिड है। फॉर्मिक एसिड भी हमारा ऑर्गेनिक एसिड है, साइट्रिक एसिड भी हमारा ऑर्गेनिक एसिड है। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा बच्चों, कार्बोनिक एसिड होगा, क्योंकि वो एक क्या है, वीक एसिड है, वो हमारा ऑर्गेनिक एसिड नहीं है, तो कार्बोनिक एसिड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 38 नंबर का, कह रहा है the property which is not shown by acids is, कह रहा है कि वो कौन सी प्रॉपर्टी है जो कि एसिड नहीं शो करते। देख लेते हैं, फर्स्ट ऑप्शन दिया है कि दे हैव सॉर टेस्ट, ये तो शो करते ही हैं, स्टार्टिंग में तो इसी से कॉन्सेप्ट आया था एसिड का जब उनको टेस्ट किया गया, तो पहला ऑप्शन हमारा नहीं होगा। दूसरा दिया है they feel soapy, this is the correct answer students, वो सॉपी नेचर के नहीं होते हैं। ठीक है, C option they turns litmus red, वो लिटमस को रेड कर देते हैं, ये हमारा एसिड्स की प्रॉपर्टी है। और डी ऑप्शन है their pH is less than 7, ये भी उनकी प्रॉपर्टी है क्योंकि उनका पीएच जो होता है वो 0 से 7 के बीच में होता है, मीन 7 से लेस देन होता है। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा बच्चों, option B, that is correct answer. Next question पे चलते हैं, 39 नंबर का क्वेश्चन है कि the indicators which turn red in acid solution are, हमसे कह रहा है कि उस इंडिकेटर का नाम बताओ जो कि एसिड को रेड कलर में चेंज कर देता है। ठीक है, तो वो इंडिकेटर कौन सा है बच्चों, टर्मरिक एंड लिटमस। लिटमस तो ठीक है रेड करेगा लेकिन टर्मरिक नहीं करता। बी वाला phenolphthalein and methyl orange, methyl orange तो ठीक है लेकिन फिनोप्थलीन नहीं करता है। सी वाला ऑप्शन है जो बच्चों वो है आपका करेक्ट आंसर, क्योंकि लिटमस और मिथाइल ऑरेंज दोनों ही रेड करते हैं यदि सॉल्यूशन हमारा कैसा रहा, एसिडिक रहा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन डी भी हमारा गलत है क्योंकि फिनोप्थलीन नहीं होगा, एस लिटमस होगा, जबकि दोनों पूछ रहा है। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, option C litmus and methyl orange. Next question देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि 40 नंबर का जो क्वेश्चन है बच्चों उसमें कह रहा है कि the discomfort caused by indigestion due to over eating can be cured by taking. कह रहा है कि यदि हमको इनडाइजेशन की वजह से प्रॉब्लम होती है बच्चों, डिस्कम्फर्ट जनरेट हो जाता है, तो कह रहा है कि वो डिस्कम्फर्ट मींस इनडाइजेशन क्यों हो रहा है, ओवर ईटिंग की वजह से, ज्यादा हम खा लिए, ठीक है, ज्यादा खाने की वजह से इनडाइजेशन हो रहा है और उसकी वजह से हमको प्रॉब्लम तो होगी ही, स्टमक में पेन होगा, एसिडिटी फील होगी, तो उसके लिए हम उसको उससे रिलीफ पाने के लिए हम क्या करते हैं, क्या लेते हैं? तो बच्चों अभी इसके पहले मैंने बताया था कि एसिडिटी या फिर ओवर ईटिंग की वजह से जो इंडाइजेशन होता है उसमें क्या होता है, एसिड की क्वांटिटी हमारे स्टमक में ज्यादा हो जाती है। तो एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या चाहिए बच्चों, तो बेस चाहिए। आप चूज कर लो बेस कौन सा ऑप्शन होगा। तो विनेगर जो दिया है ना बच्चों, ये हमारा नहीं होगा, क्योंकि विनेगर क्या है, एसिडिक नेचर खुद ही रखता है, ठीक है, उसमें खुद ही एसिटिक एसिड पाया जाता है। लेमन जूस अभी बताया, ये भी एसिडिक नेचर का है, तो ये हमको नहीं चाहिए, हमको तो एक बेस की जरूरत है। बेकिंग सोडा बच्चों, दिस इज करेक्ट आंसर. बच्चों बेकिंग सोडा यहाँ पे हम लेंगे और जिससे हमको क्या होगा, कंफर्ट मिलेगा। बेकिंग सोडा का अगर केमिकल फॉर्मूले की बात कर ली जाए तो N A H C O three, sodium bicarbonate या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं, ठीक है, इसी को बेकिंग सोडा बोलते हैं। डी ऑप्शन सब स्टूडेंट्स के, सभी बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि कॉस्टिक सोडा क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि ये भी तो एक हमारा बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, फिर ये क्यों नहीं आंसर है, क्योंकि बेस हमको चाहिए और NaOH भी तो न्यूट्रलाइज कर देता है ना HCl को, तो फिर ये आंसर हमारा क्यों करेक्ट नहीं हुआ बच्चों। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन आपके माइंड में उठ रहा है, अगर उठ रहा है ऐसा कुछ, तो इसका आंसर बच्चों ये है कि NaOH जो है ना, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल है बच्चों। ये क्या है, ये स्ट्रॉन्ग बेस। और बच्चों आपका जो स्टमक होता है ना, पूरा सिस्टम जो होता है ना आपका पेट का, वो क्या रहता है, वो बहुत ही सॉफ्ट है बच्चों। और अगर उसमें स्ट्रॉन्ग बेस जाएगा ना तो फिर क्या होगा, प्रॉब्लम कुछ और ही जनरेट हो जाएगी। आपके जो स्टमक की वाल्स है ना बच्चों, वो डैमेज कर देगा, ये स्ट्रॉन्ग बेस है क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो इससे दूर रहो भैया। तो हमको कौन सी, कौन से बेस की जरूरत होगी, बेकिंग सोडा का यूज करेंगे हम, क्योंकि बेकिंग सोडा कैसा बेस है, एक माइल्ड बेस है, सॉफ्ट बेस है, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कास्टिक सोडा का यूज क्यों नहीं करेंगे, रीजन वही है कि ये स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, ये हमारे स्टमक की वॉल्स को डैमेज कर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि 41 नंबर का question, the property which is common between vinegar and curd is they that they. Vinegar और कर्ड में कौन सी कॉमन प्रॉपर्टी है, ऑप्शंस में चूज करना है। ऑप्शन ए दिया है कि हैव स्वीट टेस्ट, कतई नहीं, ये कोई मिठाई नहीं है बच्चों जो कि स्वीट आएगा, तो ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा। बी वाला ऑप्शन है हैव बिटर टेस्ट, तो बिटर टेस्ट तो भैया किसका आता है, बिटर टेस्ट बेस का आता है हमको एसिड के लिए, मतलब कि विनेगर और कर्ड में तो एसिड, एसिडिक प्रॉपर्टी होती है, एसिड पाए जाते हैं, तो हमको एसिडिक बिहेवियर चूज करना है। सी वाला ऑप्शन दिया है आर टेस्टलेस, टेस्टलेस भी नहीं होता, सिरका खाते हो आप बहुत अच्छा लगता है, तो फिर टेस्टलेस कैसे हुआ।
Option D that is correct answer बच्चों, हैव सॉर टेस्ट। सॉर टेस्ट होता है, खट्टा आता है बच्चों, कर्ड और विनेगर दोनों, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आप 42 नंबर का क्वेश्चन दिया है कि the indicator which produces a pink colour in an alkaline solution. तो कौन सा इंडिकेटर है जो कि अल्कलाइन सॉल्यूशन के केस में पिंक कलर प्रोड्यूस करता है? तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा, फिनोप्थेलिन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 43 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि a solution react with zinc granules to give a gas which burns with a pop sound the solution contains. कह रहा है कि वो कौन सा सॉल्यूशन है जो कि जिंक ग्रेनाल से रिएक्शन करने के बाद जो भी गैस रिलीज होती है वो पॉप साउंड के साथ जलती है। ठीक है, तो वो सॉल्यूशन कौन सा है बच्चों? वो सॉल्यूशन आपका है हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, मींस HCl हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। जब हम HCl का रिएक्शन जिंक से कराते हैं, जिंक ग्रेनॉल से, तो zinc is more reactive than the hydrogen, तो वो हाइड्रोजन के यहाँ से डिस्प्लेस करेगा और क्या बना लेगा, ZnCl2 बना लेगा बच्चों। और इसी के साथ क्या होगा, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी। और इस हाइड्रोजन गैस को जब हम बर्न कराते हैं तो वो पॉप साउंड के साथ बर्न करती है बच्चों। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा हमारा, HCl होगा। ठीक है बच्चों।